Hello greetings to all of you, welcome to Him Rakshak. तो स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं HRTC conductor के रिगार्डिंग। देखिए, सभी को मालूम है कि आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है 10 दिसंबर को। ये आपको जितने भी Mock Test पेपर करवाए जाएंगे, हम जो हैं Him Rakshak टीम गारंटी लेती है कि इन Mock Test से आपको फाइनल 10 दिसंबर वाले एग्ज़ाम में फ़ायदा 101% होगा। देखिए, इन Mock Test पेपर में जितने भी क्वेश्चन होंगे वो पहले HPPSC ने खुद किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे होंगे। ठीक है, आज की वीडियो में आपके लिए है total 20 question. End of the video आपको बताना है कि आपके मार्क्स कितने आते हैं। इतनी सी बात हुई क्लियर। चलो, हमारा पहला क्वेश्चन है, आप देख सकते हो ये ना HPPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। मीन्स ऐसे क्वेश्चन आपको सेम टू सेम क्वेश्चन आपको HRTC exam में 101% चांस है कि सेम क्वेश्चन उठा लेगा वो इसी पेपर से। तो ध्यान से पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। हिमाचल प्रदेश के पूर्ण राज्य के पहले राज्यपाल कौन थे? बताओ शाबाश। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका C option is the correct answer, S Chakraborty. देखिए बी ऑप्शन है आपका एन सी मेहता। ये कौन थे ये भी पता होना चाहिए। ये हैं आपके प्रथम मुख्य आयुक्त, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं फर्स्ट चीफ कमिश्नर। समझ गए। अब डी ऑप्शन जयवंत राम। जयवंत राम कौन थे? देखिए ये विधानसभा के पहले अध्यक्ष थे। समझ गए। यदि आपको उपाध्यक्ष आ जाए तो आपने याद रखना है कृष्ण चंद्र। ठीक है, Krishna Chandra. Next question number 2, Himachal Pradesh लोक सेवा आयोग कब बना था? यदि HPPSC पेपर ले रहा है तो ये तो पता ही होना चाहिए कि ये कब बना था या इसका गठन कब हुआ था। इस क्वेश्चन का सही जवाब है option B is the correct answer, 8 अप्रैल 1971 को ये बनकर तैयार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, हिमाचल प्रदेश की महिला, पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option D is the correct answer, justice Leela Seth, न्यायाधीश लीला सेठ बोल सकते हो आप हिंदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष हिमाचल प्रदेश लोक सेवा गारंटी अधिनियम पारित किया गया?
तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option D is the correct answer 2011 में। अगर आपको डेट पूछ ली जाए तो आपने याद रखना है 23 सितंबर को, 23 सितंबर 2011। समझ गए? इतनी सी बात हुई क्लियर। चलो नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, पाणिनि ने त्रिगर्त का उल्लेख किया था। उसने सिंपल सा पूछा गया है कि पाणिनि ने त्रिगर्त को क्या कहकर पुकारा था, उसका उल्लेख कैसे करा है इसने। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option A is the correct answer, Ayudha Yibi Sangh. Next question है क्वेश्चन नंबर छठा, बेगार कौन सा शब्द है? बेगार कौन सा शब्द है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option C is the correct answer, Persian word है ये, ठीक है, पर्शियन शब्द है। अब आपको पता होना चाहिए बेगार होती क्या है। देखिए ये अंग्रेजों द्वारा चलाई गई एक प्रथा थी। इसमें क्या होता था, इसमें मजदूरों को बिना मजदूरी दिए, बिना पैसे दिए काम करवाया जाता था इस प्रथा में। ये सिंपल से आपने डेफिनेशन याद रखनी है। क्या बोला मैंने, इसमें मजदूरों से बिना पैसे दिए काम करवाया जाता था, बेगार करवाई जाती थी। Next question, question number seventh, भारतीय उन्नत अध्ययन संस्थान शिमला को पहले कहा जाता था। सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है Indian Institute of Advance Study Shimla में जो है इसे पहले किस नाम से जाना जाता था। सिंपल क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है B is the correct answer, vice regal lodge के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पजोता क्षेत्र, जहां पर पजोता आंदोलन शुरू हुआ था, सिरमौर के किस तहसील में स्थित है पजोता क्षेत्र? क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option B is the correct answer, ये राजगढ़ तहसील में पड़ता है पजोता क्षेत्र। अब मेरे को बताओ आप कमेंट बॉक्स में अभी के अभी लिखो शाबाश कि आपका पजोता आंदोलन जो है वो किस सन में हुआ था, किस ईयर में हुआ था, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल्लू ने किस वर्ष पूर्ण जिले का दर्जा प्राप्त किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या पूछा गया है, कुल्लू ने किस वर्ष पूर्ण जिले का दर्जा प्राप्त किया था? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option C is the correct answer, 1966 में। देखिए अगर आपको डेट पूछ ली जाए तो आपने याद रखना है 1 नवंबर 1966। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, अटेम्प्ट करो शाबाश। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में 2011-12 के दौरान कुल बुआई क्षेत्र का प्रतिशत सबसे अधिक था? शाबाश, दीजिए जवाब। काफी आसान क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका option B is the correct answer, Kangra में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन हिमाचल प्रदेश में मध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है? मध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है ये। देखिए, अगर आपको पता होगा कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी, यहाँ पर मध्यम पूछा है ना, तो सबसे बड़ी कौन है? बड़ी हुई आपकी शाह नहर, शाह नहर परियोजना या फिर शाह नहर, नहर प्रोजेक्ट, ये सबसे बड़ी हुई, तो ये मध्यम नहीं हुई, तो option A is the correct answer. ठीक है, ये कहाँ पड़ती है? ये आपकी कांगड़ा में पड़ती है। फिर नेक्स्ट है आपकी चंगर, ये कहाँ पड़ती है? ये आपकी परियोजना बिलासपुर में पड़ती है। नेक्स्ट बल्ह वैली, ये आपकी कहाँ पड़ती है? ये आपकी मंडी में पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर यमुना नदी हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है? काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका खोदर माजरी, या फिर आपने बोल सकते हो खादर माजरी। ये किस आपके ज़िले में है? ये आपके सिरमौर ज़िले में है। ये कहाँ है, किस ज़िले में है? सिरमौर ज़िले में है। शाबाश। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध हस्तशिल्प नहीं है? निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा है ऑप्शन सब में जो हिमाचल प्रदेश का वेल नोन हैंडक्राफ्ट हैंडीक्राफ्ट नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option B is the correct answer. Next जवाब दीजिए, काफ़ी आसान है। निकोलस रोरिच नगर में प्रसिद्ध रोरिच आर्ट गैलरी से संबंधित हैं, ये किस देश से हैं? तो निकोलस रोरिच जो हैं वो आपके रशिया से संबंध रखते हैं या फिर रशिया से बिलोंग करते हैं। चलो चलें फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में। आ रहा है मज़ा ना, ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जब आपका फाइनल 10 दिसंबर वाला पेपर होगा। सभी को पता है हिमाचल जीके के आएंगे टोटल 30 क्वेश्चन। कितने? 30 क्वेश्चन आ रहे हैं हिमाचल जीके के वहाँ पर।
तो तीस क्वेश्चन का वेटेज आप देख ही सकते हो कितना होता है। तो आपने ये क्लासेस रेगुलर अटेंड करनी है, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पाए जाने वाले सुंदर नगर शैली मंदिर किसका प्रतिनिधित्व करते हैं या फिर इसका प्रतिनिधित्व करते हैं, किसका करते हैं? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option D is the correct answer, Gupta कला का प्रतिनिधित्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हिमाचल प्रदेश में शिगड़ी का स्थानीय अर्थ क्या है? तो शिगड़ी बोलते हैं हम ग्लेशियर को। A is the correct answer. Next question है, दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लिंगानुपात सेक्स रेशो जो है वो सबसे हाईएस्ट है या फिर सबसे अधिक है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option A is the correct answer. मज़ा आ रहा है, अच्छे लग रहे हैं क्वेश्चन। ये प्रीवियस ईयर है, देख ही सकते हो आप किस लेवल से उन्होंने क्वेश्चन पूछे गए हैं HPPSC शिमला द्वारा। यही आपका बोर्ड है इस बार दस दिसंबर यही पेपर लेगा आपका। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका करंट अफेयर का था, ये पेपर हुआ था आपका सतारह और अठारह में, तो ये आपका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि करंट अफेयर वो करंट अफेयर से ही लेगा ना क्वेश्चन। ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा हिमाचल प्रदेश में हर्बल संस्थान केंद्र नहीं है? काफ़ी आसान है, पता है आपको कितने हैं टोटल? पता है सभी को कितने हैं टोटल? बताइए शाबाश। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option C is the correct answer, Nagni नहीं है। नागनी की जगह आएगा आपका नेरी, नागनी की जगह आएगा आपका नेरी। हमारा पहला हर्बल गार्डन है डुमरेडा, पहला है डुमरेडा। ये कहाँ है? ये आपका शिमला रोहड़ू में है। फिर है जंगल जलेरा, ये कहाँ है? जंगल जलेरा ये आपका बिलासपुर में है, ये आपका बिलासपुर में है। फिर सी ऑप्शन नागनी की जगह इन्होंने लिखना था नेरी, नेरी कहाँ है? नेरी आपका हमीरपुर में है। फिर आया जोगिंदर नगर, सभी को पता होगा ये। चलो ये थी वीडियो। अभी के अभी बताओ आप कितने क्वेश्चन हुए मेरे? हमारे हुए अठारह क्वेश्चन। अठारह में से आपके मार्क्स कितने हैं? कमेंट बॉक्स में आपने लिख देने हैं कि eighteen out of, out of eighteen या फिर सिक्सटीन या फिर फिफ्टीन, क्योंकि आसान ही क्वेश्चन पूछे थे HPPSC ने किसी प्रीवियस ईयर में।
समझ गए? नेक्स्ट आप वीडियो किसकी चाहते हो, आपके लिए रेडी है हमारा कंटेंट। सभी को पता है जो पेपर वन है उसमें आपके एच पी जी के के होंगे थर्टी क्वेश्चन, फिर आपके करंट अफेयर या फिर जीके के होंगे, इंडियन जीके के होंगे थर्टी क्वेश्चन, आपके फिर हिंदी के होंगे ट्वेंटी क्वेश्चन, फिर आपके इंग्लिश के होंगे ट्वेंटी क्वेश्चन। टोटल आपके सौ क्वेश्चन का पेपर होगा पहला पेपर। आगे बात समझ में? देखिए आपको वो भी कंटेंट अभी रेडी किया जा रहा है, हमारी टीम जोरों पर रिसर्च कर रही है। जो IT tools या फिर वो वाले क्वेश्चन है ना जो आपको इंटरनेट पर नहीं मिलते हैं कहीं, वो भी आपको वीडियो देखने को मिलेंगी। ठीक है, पेपर से पहले आपको वो भी करवाया जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट करवाया जाएगा। इसलिए आपको अभी के अभी सबसे पहले काम क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना है, क्योंकि आपको ऐसा कंटेंट दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ऐसा कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा जो आपको बहुत से चैनल हमारे हिमाचल प्रदेश के फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं दे पाते हैं, उन्होंने फीस रखी होती है। बट Him Rakshak का काम है सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करना। अब यूट्यूब के अलावा हम तीन सोशल मीडिया हैंडल्स पर और भी हैं। यदि आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। यदि आपको इस प्रकार की पीडीएफ सॉरी पोस्ट बनाकर जानकारी चाहिए तो आपको हमारे इंस्टाग्राम पर जुड़ना होगा। यदि आपको इस प्रकार के फ्री ऑफ कॉस्ट क्विज चाहिए, क्योंकि इसमें भी आपको पैसे झुकाने पड़ते हैं क्विज़ के लिए भी, बट आपको Him Rakshak free of cost quiz provide करता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर। इन तीनों का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप तीनों पर हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको रिग्रेट कभी नहीं होगा, इसकी Him Rakshak टीम गारंटी लेती है। Thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि आपके पेपर तक हम आपका हाथ पकड़ कर रखेंगे और वहाँ तक आपको सिलेक्शन के दहलीज तक आपको पार करके हम बैठेंगे चैन से। तब तक हम वीडियो पर वीडियो, वीडियो पर वीडियो, अच्छा अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करेंगे। वीडियो में अगर आपको कुछ भी नॉलेजेबल लगा, अच्छी लगी वीडियो, तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर कर सकते हैं और अच्छा सा कमेंट करिए और अपने मार्क्स को कमेंट ज़रूर करने हैं कि आपके अठारह में से कितने मार्क्स हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।